प्रेंड्स एक्जाम इत्मी के यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है तो फिर देखें आज के हमारे चर्चा का विश्या है एनम के 10709 पदों के लिए बिग्यापन जारी बिदाउट पेट के कंडिडेट भी इसमें करें आवेदन बेतन मान क्या रहने वाला है आनलाइन कब से होंगे और इसकी अंतिम्तिति क्या है इन सभी बिंदों पर हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे जिसके लिए देखें आपर ऑफिसियल नोटीस भी जारी कर दिया गया है उस नोटीस को भी मैं दिखाऊंगा आपको और जो है की कटेगरी वाईज जो यहाँ पर सीट कि एनम के समद्ध में हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे 10709 पदों के लिए उससे पहले आपको बता दें कि अगर आपको ऐसे रियल और आथंटिक अपडेट चाहिए तो आप हमारे चैनल से जुड़िए तो आए चलिए शुरू करते हैं अपनी जानकारी को तो देखें से आपर आवस्यक सुचना बिग्यापन संख्या 07.2022 बिहार महिला स्वास्तकार करता यानि कि एनम के कुल 10709 पदों पर नियुकती है तो आनलाइन आवेदन करने के तिथी जो है वो 282022 से 1922 तक निधर्द की गई है जो पदों की कोटिवार देखें बिवरड है वो यहा 1500 से 20,200 आपका basic पर रहने वाला है और जोगए आपका grade पर लगेगा वह 2400 ग्रेट पर लगेगा यानि कि 28000 आपका बेतन यहां पर बनेगा और bullet 4 आपका यहां पर स्ते रहे गा और धेखें सिटों के संख्या के टोटल 10,709 है और उसमें से देखिए स्वधंदा सेनानी के नाती पोतों के लिए 180 सीटें यहाँ पर आरच्छी थे हैं और यानि कि अनारच्छी स्रेडी के कंडिडेट के लिए 3549 पद हैं EWS के लिए 868 और 288 यहाँ पर कंडिडेट 80 के लिए 802 के लिए और देखे 2403 OBC के लिए हैं ऐसे ही देखे अगर आप यूपी के कंडिडेट हैं अगर आप यहाँ पर फार्म अप्लाई करेंगे तो आपको इन्हीं यूवार कंडिडेट जो कि अनारच्छी स्रेडी है इसको यूवार बोला जाता है यानि कि अन्रिजर्बर कटे अगर आप बिहार से बाहर के हैं किसी भी अन्य प्रदेश के हैं तो आपको जो है कि इतने 3549 सीटों में ही आपर फाइट करना होगा देखे दिव्यांगों के लिए 4% यहाँ पर सीटे आरच्छी थे वह भी देखे 346 सीटे जो है कि आपको दिव्यांगों के लिए आपर आ इसी डाटिन पर 182022 से आने की एक अगस्त से आप इसको यहाँ पर देख पाएंगे और देखे यहाँ पर सचीव का देखे यहाँ पर साइन वगरा दिया गया है बिहार तकनिकी से वायोग पतना का सताई जुलाई के डेट में है और देखे जो है कि आप इसको अभी फिला फिलाल देखे वेफसाइट पर यहां नहीं दिखाई देगा यहाँ पर दिया गया देखे कि एक अगस्त से जो है कि आप इसको वेफसाइट पर देख पाएंगे फिलाल यह मुझे सूजना मिली है और देखे आप पहले से ही प्रिपेर रही है इसमें विदाउट पेट जो यूपी ट्रिपल सी एनम 9212 रिजल्ट को लेकर तो देखे आपर दो बाते हमको बताई गई है और देखे दोनों बातों में से पहली बात यह है कि इसमें देखे पहली बात बताई है कि जो आपका रिजल्ट है वो आज साम तक जारी किया जा सकता है पहली सूचना तो यह म उसके दो से तीन दिन बाद यानि कि लगभग दो या तीन या चार तारीक को आपका रिजल्ट यहाँ पर डिकलेर किया जागा तो देखे दो कंडिसन यहाँ पर हमको बताई गए हैं पहला तो यह रिजल्ट अगर आज आ सकता है तो साम को आज आ जाएगा 30 जुलाई को सा पर फाइनली डिकलेर किया जाएगा यहीं दो बाते बताई गए हैं सूचना से जो की आयोग से यहीं सूचना मिली है रियल्ट के समंध में तो आसा करते हैं कि हमारी बात आपको बहुत अच्छी तरीके सौंज में आई होंगी और यहाँ पर जो भी यहाँ पर कंडिडेट ने पेट का फार्म फिल करके इस फार्म को नहीं जो 9200 बारे में अपलाई नहीं कर पाये थे वो लोग कंडिडेट देखे यहाँ पर 10,000 यानि कि देखे यहाँ 9000 से भी ज्यादा सीटे देखे यहाँ पर बिहार में निकली है तो यहाँ पर भी आप अपलाई करिए यह भी आपडेट होने लगेगा जब यह वेपसाइट बरा जाएगा जब इसके फार्म फिल होने लगेंगे तब फिर से आपको यहाँ पर अपडेट किया जाएगा और फार्म फिल करने का तरीका भी आपको बता जाएगे कि आपको फार्म कैसे फिल करना है बहुत सारे कंडिडे आई आपको अच्छी लगी होगी तो एक लाइक जरूर करिएगा तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो को साथ तब तक लिए थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो आपको बताएगा जो आपको बताएगा कि लेकपाल की एक जाम के बाद ही आप डिकलेर कर पाएंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो